इस चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। चलो अब बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। ये मैंने एक किलो मटन लिया है। इसके ऊपर मैंने हल्दी, नमक और लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल दिया है और ये बारीक कटा हुआ प्याज लिया है।
Welcome to my channel, my name is Poonam. आज हम बनाने वाले हैं Mutton curry.
अब मैंने मटन में हल्दी, नमक और लहसुन और अदरक की पेस्ट डाली है और ये हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने बर्तन में तेल लिया है बड़े चार चम्मच और उसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाला है। वो हम ब्राउन कलर आने तक ब्राउन कलर आने तक भून लेंगे। ये मैंने मटन एक किलो लिया हुआ है। हमारे प्याज को पूरी तरह से ब्राउन कलर आ चुका है। अब इसमें हम मटन डाल देंगे। इसमें मैंने मन ने मटन डाल दिया है और पूरी तरह से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं अब हमारे मीट को थोड़ी देर बाद पानी छूटने लगेगा, उसी में हम इसे पका लेंगे। फिर थोड़ी थोड़ी देर बाद इसमें हम गर्म पानी डाल देंगे। इसके लिए हम इसके ऊपर एक ढक्कन रख देंगे और उसमें हम पानी डाल देंगे। वो पानी जैसे ही गर्म होगा हम इसके अंदर डाल देंगे। इस तरह मैंने उस पर ढक्कन रख दिया है। अब इसके ऊपर हम पानी डाल देंगे। आप ऊपर का पानी देख सकते हैं, पूरी तरह से गर्म हो चुका है और मटन को भी अंदर से पानी छूट चुका है। ये पानी थोड़ा और कम हो जाने के बाद हम ऊपर का ये गर्म पानी इसमें डाल देंगे।
हमारा ये मटन अब पूरी तरह से पक चुका है। ये मैंने आधा घंटा पकने के लिए रख दिया था। अब हम मसाले की तैयारी करने लेंगे। इस तवे में मैंने पहले भाकरी की है। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ प्याज गरम कर लेंगे। इस प्याज को हम गोल्डन ब्राउन कलर आने तक अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन कलर में आ चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे और इसमें हम यो ये जो सफ़ेद तिल है ये हम गरम कर लेंगे। अब ये नारियल का किस है, ये भी हम गरम कर लेंगे। इस बर्तन में मैंने कोकोनट, सफ़ेद तिल और धनिया लिया है और ये हम मिक्सर में बारीक कर लेंगे। अब ये हमने गरम किया हुआ प्याज है, ये भी हम मिक्सर में बारीक कर लेंगे। इस प्याज में ही मैंने टमाटर डाल दिए और वो भी मैंने बारीक कर लिए हैं। अब हम मटन फ्राई बनाने वाले हैं। मैंने बड़े दो चम्मच तेल लिया है। अब इसमें हम बारीक की हुई वो प्याज और टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। अब इसमें हम तिल, कोकोनट और धनिया का पिसा हुआ पाउडर उसमें डाल देंगे। अब इसमें मैंने आलू लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया है। अब इसमें हम ड्राई मसाला डाल देंगे। धनिया पाउडर एक चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, कांदा लहसुन मसाला दो चम्मच, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच गरम मसाला, मटन मसाला एक चम्मच। अब ये साइड में निकाला हुआ मटन हम उसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे हमने चारों ओर से मिक्स कर लिया है और मटन को पूरी तरह से मसाले का कोटिंग चढ़ चुका है। पाँच मिनट के लिए इसे हम मीडियम फ्लेम पे कवर करके रख देंगे। अब इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे। अब हमारा फ्राई मटन मसाला तैयार है। अब हम मटन ग्रेवी तैयार कर लेंगे।
अब मैंने कढ़ाई ली है। अब उसमें हम बड़े दो चम्मच तेल लेंगे।
अब हमारा तेल पूरी तरह से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम टोमेटो और प्याज की ग्रेवी डाल देंगे। मसाले ने पूरी तरह से तेल छोड़ दिया है। अब इसमें हम धनिया, तिल और कोकोनट का बारीक किया हुआ पाउडर डाल देंगे। अब इसमें मैंने आला लहसुन पेस्ट डाल दी है। अब मैंने इसमें धनिया पाउडर डाल दी है। अब इसमें हम आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। प्याज और लहसुन का जो मसाला होता है लाल तीखा, वो मैंने इसमें डाल दिया है दो चम्मच। मटन मसाला डाल दिया है एक चम्मच। अब इसमें हम स्वादानुसार नमक डाल देंगे।
अब मटन का रस्सा इस मसाले में मैंने डाल दिया है। अब थोड़ा इसमें गर्म पानी डालकर और मैं ऐड करूँगी।
अब मैंने इसमें हरा धनिया डाल दिया है।